हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ रफल लहंगा साड़ी की कटिंग और स्टिचिंग शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाएंगे। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
पहले हम फैब्रिक देख लेते हैं। तो मेन फैब्रिक के लिए मैंने टिश्यू ऑर्गेन्जा का फैब्रिक लिया है जो कि 6.5 मीटर है। इसके बाद ये सॉटन का फैब्रिक है जो कि 3.5 मीटर है और ये लाइनिंग का फैब्रिक मैंने 1.5 मीटर लिया है। अब मैं एक बार पेपर पे आपको इसको ड्रॉ करके बता देती हूँ। तो ये देखिए, जो हमारा स्कर्ट का पोर्शन है उसे मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ पे जो मेरी टोटल लेंथ है वो है 42 इंच। वेस्ट लाइन से लेकर के नीचे फ्लोर तक की जो लेंथ है वो है 42 इंच। इसके बाद ये देखिए, वेस्ट लाइन से नी तक की लेंथ हमें निकालनी है और मेरे केस में ये 18 इंच है। आप अपना मेज़रमेंट यहाँ पे लिखिएगा। ये नी से थोड़ा सा ऊपर रहेगा और ये मेरी लेंथ 18 इंच है। इसके बाद यहाँ से जो हम फ्लेयर अटैच करेंगे उसकी जो लेंथ है वो है 24 इंच। तो ये देखिए, यहाँ पे जो फ्लेयर की लेंथ है वो है 24 इंच। एक बार मैं आपको फिर से समझा देती हूँ। यहाँ पे जो टोटल लेंथ है वो है 42 इंच और नी से ऊपर की जो लेंथ है वो है 18 इंच। ये नी से 2 इंच ऊपर का है। मान लीजिए नी लेंथ आपकी 20 है तो यहाँ पे 2 इंच करके मैंने 18 लिया है और इसके नीचे जो फ्लेयर की लेंथ है वो है 24 इंच। इसके बाद यहाँ पे आपको वेस्ट का मेज़रमेंट चाहिए, हिप का मेज़रमेंट चाहिए और नी के ऊपर जहाँ पे ये मैंने मार्किंग की है वहाँ का मेज़रमेंट चाहिए। अब यहाँ पे वेस्ट का मेज़रमेंट है 30 इंच, हिप का मेज़रमेंट है 36 इंच और जो नी के ऊपर की लेंथ है उसका मेज़रमेंट है 28 इंच। तो सेम इसी तरह से आपको भी अपना मेज़रमेंट निकाल लेना है। अब हम लाइनिंग की फैब्रिक में मार्किंग करेंगे। तो ये देखिए, लाइनिंग की फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके रखा है, वन साइड मेरी तरफ है और इसमें जो हमारी वेस्ट लाइन से लेकर के नी तक का पोर्शन है उसके लिए मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले बेल्ट के लिए मैंने 1.5 इंच ऊपर की तरफ इस तरह से मेजरिंग टेप को निकाल के रखा है। ये देखिए, 1.5 इंच की हमारी बेल्ट आएगी। तो मेजरिंग टेप को मैंने 1.5 इंच जितना बाहर की तरफ निकाल के रखा है और जो हमारी तैयार लेंथ है 18 इंच उसमें 1 इंच प्लस करके यहाँ पे मार्क कर लिया है। और ये जो हमने मार्किंग की है यहाँ पे हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ पे हम वेस्ट की मार्किंग करेंगे तो उसके लिए जितना भी आपका वेस्ट का मेज़रमेंट है आप उसे 4 से डिवाइड कर लीजिए। मेरे केस में 30 इंच है, 4 से डिवाइड करने पे 7.5 इंच आएगा और उसमें 1 इंच हम और ऐड करेंगे डॉट के लिए। तो ये मैंने 8.5 इंच पे मार्क किया है, आप अपने मेज़रमेंट्स के हिसाब से करिएगा। इसके बाद ये देखिए, मेजरिंग टेप को इस तरह से ऊपर रख करके 6 इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ पे हम हिप का मेज़रमेंट डालेंगे। तो उसके लिए जितना भी आपका हिप का मेज़रमेंट है उसे भी आपको 4 से डिवाइड करना है। मेरे केस में 36 इंच है और 4 से डिवाइड करने पे 9 इंच आता है, तो ये मैंने मार्क कर लिया है। अब यहाँ पे नी से 2 इंच ऊपर का जो मेज़रमेंट है वो हमें डालना है। तो मेरे केस में 28 इंच है और उसको भी हम 4 से डिवाइड करेंगे तो वो आएगा 7 इंच। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने 7 इंच पे मार्क कर लिया है।
अभी जो हमने हिप के लिए मार्किंग की थी वहाँ से भी हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब ये जो तीनों मार्किंग हमने की है इसे हमें मिलाना है। तो हल्का सा कर्व शेप देते हुए हमें इसे मिलाना है, हल्का सा राउंड शेप देते हुए। तो आप चाहें तो सेप पट्टी से इसे मिला लीजिए या फिर हाथ से ही कर्व शेप देते हुए इसे मिला लीजिए। तो ये देखिए इस तरह से हल्का सा राउंड शेप देते हुए हमें इसे यहाँ पे मिला लेना है कुछ इस तरह से। अभी जो हमने मार्किंग की है इसमें हम एक से दो इंच की अपनी सिलाई मार्जिन ऐड कर लेंगे। तो ये हमारी मार्किंग हो गई है और इसी मार्क के ऊपर से अब हम इसे कट करेंगे। तो लाइनिंग के फैब्रिक में कटिंग हमारी हो गई है। अब इसमें हम डॉट के लिए मार्किंग करेंगे। तो इसको हाफ से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे एक कट लगा लेंगे डॉट के लिए। ये देखिए जो हमें डॉट डालना है उसके लिए मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया है और नीचे जो हमने सिक्स इंच पे हिप के लिए मार्किंग की है वहाँ तक हमें डॉट बनाना है। तो इस तरह से यहाँ पे मैं हाफ हाफ इंच दोनों तरफ से जो हमने कट लगाया है उसके दोनों तरफ से हाफ हाफ इंच पे मैं मार्क कर ले रही हूँ ट्रायंगल शेप में। इसके बाद एक कट हम यहाँ इसके सेंटर में लगा करके इसका सेंटर मार्क कर लेंगे। अब जब हम इसको खोलेंगे तो ये देखिए ऊपर से हमारा फ्रंट और बैक दोनों पीस ज्वाइन है, तो इसे हम यहाँ से कट करके अलग कर लेंगे। अब इसको ही रख करके सॉटन वाले फैब्रिक को और मेन फैब्रिक को भी हम कट कर लेंगे, लेकिन उससे पहले हम घेरे को कट करेंगे। तो ये देखिए फैब्रिक को मैंने यहाँ पे इस तरीके से फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो हमारा मेन फैब्रिक था उसमें से मैंने थ्री मीटर फैब्रिक को कट कर लिया है। थ्री मीटर से फाइव इंच ज़्यादा फैब्रिक है और कट करने के बाद फोर फोल्ड करके उसको पिन से सिक्योर कर लिया है क्योंकि ये फैब्रिक बहुत ही ज़्यादा स्लिपी है। अब यहाँ पे जो हमारा नी के पास का मेज़रमेंट था उसकी मार्किंग हम करेंगे। तो मेरे केस में 28 इंच था और उसको मैंने 6.28 से डिवाइड किया तो 4.5 इंच आया। तो मेजरिंग टेप को कॉर्नर पे रख करके पूरे में हम 4.5 4.5 इंच पे मार्क करेंगे। सभी मेज़रमेंट में आपको सेम इसी तरह से करना है और सारे मार्क को इस तरह से मिला लेंगे। तो ये देखिए जो हमारे नी के पास का मेज़रमेंट है उसकी मार्किंग मैंने यहाँ पे कर ली है। अब यहाँ से हम नीचे जो हमारी फ्लोर तक की लेंथ है, नी से लेकर के फ्लोर तक की जो लेंथ है उसकी मार्किंग करेंगे। तो नी से लेकर के नीचे तक की जो हमारी तैयार लेंथ है वो है 24 इंच और उसमें मैंने 1.5 इंच और ऐड किया है, तो ये हो जाएगा 25.5 इंच। तो ये मैंने 25.5 इंच पे इस तरह से मार्क कर लिया है। इसके बाद मेजरिंग टेप को ये देखिए इस तरह से फिर से कॉर्नर पे रखेंगे और ये जो हमने 25.5 इंच पे मार्क किया था उसको देखेंगे कि ऊपर कॉर्नर से ये कहाँ आ रहा है। तो ये कॉर्नर से 30 इंच पे आ रहा है। तो मेजरिंग टेप को इसी तरह से कॉर्नर पे रखते हुए पूरे में अब हम 30 30 इंच पे मार्क करेंगे। तो ये देखिए जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरह से पूरे में घुमाते हुए हमें 30 30 इंच पे मार्क कर लेना है और सारे मार्क को अब हम मिला लेंगे यहाँ पे। ये हमारी लेंथ की मार्किंग है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया है। अब इसी मार्क के ऊपर से हमें कट करना है। तो सबसे पहले हम लेंथ को कट करेंगे। ये जो हमने लेंथ के लिए मार्किंग की थी पहले हम उसे कट करेंगे। इसके बाद ये जो हमने ऊपर मार्किंग की है इसको भी हम कट कर लेंगे।
तो ये देखिए, ये जो हमने ऊपर मार्किंग की थी उसे भी मैंने कट कर दिया है और जो हमने नीचे मार्किंग की थी उसे भी कट कर दिया है। कट करने के बाद जब हम इसको खोलेंगे तो हमारे पास दो सेमी सर्कल आ जाएंगे। अब दोनों को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ है और अब हम साइड की स्टिच लगाएंगे। दोनों तरफ सेम इसी तरह से एक बराबर से रखते हुए हम साइड की स्टिच लगा लेंगे। नीचे से आप चाहें तो इसे डबल फोल्ड कर सकते हैं या फिर पीको कर सकते हैं। फर्स्ट लेयर कट करने के बाद अब हम सेकेंड लेयर कट करेंगे। तो जो फैब्रिक हमारा नीचे से बच गया था फर्स्ट लेयर कट करने के बाद, उसी फैब्रिक को मैंने यहाँ पे टू फोल्ड करके रखा है और फैब्रिक की वन साइड मेरी तरफ है। अब यहाँ पे दोनों पीस को बिल्कुल बराबर से करके यहाँ पे मैंने इसे पिन से सिक्योर कर लिया है ताकि ये स्लिप ना हो। इसके बाद मेजरिंग टेप को कॉर्नर पे रखेंगे और देखेंगे ये जो फैब्रिक है इसकी लेंथ कितनी है। तो यहाँ पे जो इसकी लेंथ है वो है 18.5 इंच। तो मेजरिंग टेप को इस तरह से कॉर्नर पे रख के हमको देखना है कि हर तरफ से जो ये हमारा फैब्रिक है इसकी लेंथ 18.5 इंच ही होनी चाहिए। जितनी आपकी लेंथ आ रही है उतनी यहाँ पे आपको लेनी है, या फिर जो आपका फर्स्ट लेयर है उसकी हाफ लेंथ यहाँ पे हमें चाहिए तैयार। तो ये देखिए, मेजरिंग टेप को कॉर्नर पे रखते हुए पूरे में मैंने 18.5, 18.5 इंच पे इस तरह से मार्क कर लिया है और सारे मार्क को यहाँ पे इस तरह से मैंने मिला लिया है। अब ये जो हमने मार्किंग की है इसी के ऊपर से इसे हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद जो फैब्रिक बच गया है इसमें से ही एक और पीस हमें सेम ऐसा ही कट करना है। तो ये देखिए, जो बचा हुआ फैब्रिक था उसके ऊपर ये जो पीस हमने कट किया था उसको इस तरह से मैंने बिछा लिया है और इसी के मेज़रमेंट से एक और पीस हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए, जो बचा हुआ फैब्रिक था उसमें से मैंने दो सेमी सर्कल यहाँ पे इस तरह से कट कर लिया है। अब इसको हम सेंटर से इस तरह से फोल्ड करेंगे। अब जैसे हमने फर्स्ट वाले फ्लेयर में मार्किंग की थी नी के पास वाले मेज़रमेंट के लिए, सेम यहाँ पे भी करना है। तो मेजरिंग टेप को इस तरह से कॉर्नर पे रखेंगे और पूरे में घुमाते हुए 4.5 4.5 इंच पे मार्क करेंगे। जितना हमने फर्स्ट लेयर में लिया था सेम उतना ही यहाँ पे लेना है। और अब इसी मार्क के ऊपर से हम इसे कट कर लेंगे। और ये मैंने इसे कट कर लिया है। अब हम इसको खोलेंगे तो कुछ ये इस तरह से दिखाई देगा। अब दोनों की सीधी साइड को हम अंदर की तरफ करेंगे और बिल्कुल बराबर से करके यहाँ पे भी हम साइड की स्टिच लगाएंगे दोनों तरफ और नीचे से डबल फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे या फिर पीको कर लेंगे। अब हम सॉटन वाले फैब्रिक को कट करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके रखा है और जो मेन फैब्रिक से हमने फर्स्ट लेयर कट की थी उसको बिल्कुल बराबर से करके इसके ऊपर बिछा लिया है। और जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरह से आपको मार्क कर लेना है। बस इसकी लेंथ हमें जो हमारा मेन फैब्रिक है उससे एक इंच कम रखनी। मेन फैब्रिक में जो हमने लेंथ ली थी वो 25.5 इंच ली थी, तो इसमें जो हम लेंथ लेंगे 24.5 इंच लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से 24.5 इंच पे पहले हम मार्क करेंगे। अब मेजरिंग टेप को कॉर्नर पे रख करके देखेंगे कि ये जो हमने 24.5 इंच पे मार्क किया है वो कहाँ आ रहा है। तो ये ऊपर से आएगा 29 इंच पे। तो मेजरिंग टेप को इसी तरह से कॉर्नर पे ही रखते हुए पूरे में घुमाते हुए 29 29 इंच पे हम मार्क कर लेंगे।
और सारे मार्क को मिला लेंगे और इसी मार्क के ऊपर से हम इसको भी कट कर लेंगे। ये जो हमने दोनों मार्किंग की है इसी के ऊपर से हमें इसे कट कर लेना है।
तो ये हमारी सारी कटिंग हो गई है। अब हम स्टिचिंग करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारा ऊपर का बॉडीकॉन वाला पार्ट है उसे हमें तैयार करना है। तो लाइनिंग की फैब्रिक को ही रख करके मैंने सॉटन वाले फैब्रिक को और मेन फैब्रिक को कट कर लिया है और तीनों को एक दूसरे के ऊपर रख करके फैब्रिक ग्लू की हेल्प से यहाँ पे स्टिक कर लिया है। ये देखिए, सबसे पहले लाइनिंग का फैब्रिक है, उसके ऊपर मैंने सॉटन वाले फैब्रिक को रखा है, फिर मेन फैब्रिक को रखा है और तीनों को साथ में रख करके मैंने फैब्रिक ग्लू की हेल्प से यहाँ पे स्टिक कर लिया है। और सेम इसी तरह से दूसरे पीस को भी मैंने तीनों फैब्रिक को एक साथ रख करके स्टिक किया हुआ है। ये देखिए, सबसे पहले लाइनिंग का फैब्रिक है, फिर हमारा सॉटन वाला फैब्रिक है। ये देखिए, इसकी सीधी साइड ऊपर की तरफ है और सीधी साइड की तरफ से ही मैंने मेन फैब्रिक को स्टिक किया हुआ है।
अब सबसे पहले हम डॉट को स्टिच करेंगे। तो ये देखिए, जो हमने डॉट के लिए मार्किंग की थी एक तरफ सिक्स इंच जितनी लेंथ लेकर के, सेम उसी तरह से दूसरी तरफ भी कर लेंगे। ये देखिए, सिक्स इंच जितना मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया है, इसकी लेंथ मैंने सिक्स इंच ली है और इस तरह से स्ट्रेट लाइन मार्क कर लिया है। यहाँ पे हम डॉट बनाएंगे। तो ये जो हमने मार्किंग की है यहाँ से इसको इस तरह से पकड़ेंगे। ये देखिए, मार्किंग के ऊपर से इसको फोल्ड करके पकड़ेंगे और यहाँ पे ट्रायंगल शेप में हमें इसे स्टिच करना है, जैसे हम अपने ब्लाउज़ में करते हैं। तो उसके लिए देखिए, मैं मशीन पे आ गई हूँ और ये जो हमने मार्किंग की थी यहाँ से इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे मार्किंग के ऊपर से, और जैसे हम अपने ब्लाउज़ में डॉट बनाते हैं सेम उसी तरह से यहाँ पे हमें स्टिच करना है। तो ऊपर से हाफ़ इंच जितना मार्जिन रखेंगे। ये देखिए, हाफ़ इंच जितना मार्जिन रखते हुए इसे हमें ट्रायंगल शेप में स्टिच करना है। नीचे इस तरह से इसको मिला देना है। अब ये देखिए, निडल को अंदर की तरफ रखेंगे और घुमा करके वापस से यहाँ पे हम स्टिच कर लेंगे ऊपर तक। और सेम इसी तरह से हमें सारी डॉट को बना लेना है। तो ये देखिए, एक डॉट हमारा यहाँ पे बन गया है। अब हम इसी तरह से दूसरे वाले को भी बनाएंगे। तो एक पीस में मैंने दोनों डॉट को इस तरह से बना लिया है। अब सेम इसी तरह से दूसरे पीस में भी हम बनाएंगे। अब देखिए, दोनों पीस में मैंने यहाँ पे डॉट बना लिया है। अब दोनों पीस को हमें ज्वाइन करना है। तो फ्रंट और बैक दोनों पीस को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और सीधी साइड दोनों पीस की अंदर की तरफ है। और यहाँ पे अब हम फिटिंग की स्टिच लगाएंगे। तो ये देखिए, जो हमने मार्किंग की थी सेम उसी के ऊपर से मैं इसे स्टिच कर रही हूँ। अब हम दूसरी तरफ स्टिच लगाएंगे, लेकिन दूसरी तरफ हमें पूरा स्टिच नहीं लगाना है, ऊपर से हमें थोड़ा सा खुला हुआ छोड़ना है। तो यहाँ पे मैं फोर इंच जितना खुला हुआ छोड़ूंगी। तो इस तरह से मेज़र करेंगे और फोर इंच पे हम मार्क कर लेंगे। और जहाँ पे हमने मार्किंग की है अब वहाँ से हम स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए, जो हमने मार्किंग की है वहाँ से नीचे तक इसको भी स्टिच कर लेंगे। तो ये मैंने दोनों तरफ फिटिंग की स्टिच लगा ली है और एक तरफ से इतना खुला हुआ छोड़ा है। अब हम घेरा तैयार करेंगे। तो सारे पीस में मैंने साइड की स्टिच को लगा करके नीचे से पीको करके तैयार कर लिया है। अब जो मेन फैब्रिक से हमने दो पीस कट किया था उसको पहले हम ज्वाइन करेंगे। तो ये देखिए, पहले मैंने फर्स्ट लेयर को रखा है और इसकी सीधी साइड ऊपर की तरफ है और इसके ऊपर ये जो सेकंड लेयर है उसको रखेंगे, इसकी भी सीधी साइड ऊपर की तरफ है। साइड की जो स्टिच है उसको बिल्कुल मिला के रखेंगे और ऊपर से बिल्कुल बराबर से करते हुए पहले दोनों पीस को हम पिन से सिक्योर कर लेंगे।
तो ये मैंने इसे पिन से सिक्योर कर लिया है। अब जो सॉटन के फैब्रिक से हमने पीस तैयार किया था इसको अटैच करेंगे। तो जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरह से इसके अंदर इसको डालेंगे। और ये जो साइड की स्टिच है, ये देखिए साइड की स्टिच को साइड की स्टिच से यहाँ पे मिलाएंगे और बिल्कुल बराबर से करेंगे। अब ऊपर से सारे पीस को बराबर से करते हुए हम पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो ये देखिए तीनों पीस को बिल्कुल बराबर से करके यहाँ पे मैंने पिन से सिक्योर कर लिया है। अब पूरे में घुमाते हुए हम स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद ये जो अपर पार्ट था उसके साथ इसको हम मेज़र करके देखेंगे कि दोनों पीस बराबर है कि नहीं। तो ये देखिए बराबर है। अब दोनों पीस को हम ज्वाइन करेंगे। तो जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरह से दोनों पीस को आमने सामने रखेंगे और इसके ऊपर इस तरह से पलटेंगे। अब यहाँ से दोनों पीस को बिल्कुल बराबर से करते हुए हम पिन से सिक्योर कर लेंगे। यहाँ पे ध्यान देना है कि जो हमारी साइड की स्टिच है वो बिल्कुल बराबर से आनी चाहिए। तो ये मैंने इसे पिन से सिक्योर कर लिया है। अब पूरे में घुमाते हुए हम इसको स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद ये देखिए इसको इस तरह से हम सीधा करेंगे और ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अब यहाँ जो साइड में हमने खुला हुआ छोड़ा था यहाँ पे हुक और आइज़ लगाएंगे। तो जैसे हम अपने ब्लाउज़ में हुक और आइज़ के लिए एक पट्टी अंदर की तरफ से और एक बाहर की तरफ से बनाते हैं उसी तरह से बनाएंगे। तो ये देखिए एक पट्टी को इस तरह से पतला सा मोड़ेंगे बाहर की तरफ निकाल करके और इसको पिन से सिक्योर करेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने इसे पिन से सिक्योर कर लिया है। अब इसके ऊपर हम स्टिच कर लेंगे। अब सेम इसी तरह से दूसरी तरफ का भी हमें बनाना है। तो जो दूसरी तरफ वाली पट्टी है इसको डबल फोल्ड करके पूरा जहाँ से हमने स्टिच किया है वहाँ से पूरा अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और इसको भी हम पिन से सिक्योर कर लेंगे। और इसके ऊपर आप स्टिच कर लीजिए या फिर तुरपन कर लीजिए। तो ये मैंने इसे स्टिच कर लिया है और एक दूसरे के ऊपर ये इस तरह से आएगा। यहाँ पे हम हुक और आइज़ लगा लेंगे। अब हम बेल्ट तैयार करेंगे। तो ये देखिए बेल्ट के लिए मैंने स्ट्रिप कट की है जिसकी विड्थ से जितना भी आपका वेस्ट का मेज़रमेंट है उसका हाफ लेना है। तो यहाँ पे मैंने 20 इंच लिया है और इसकी जो लेंथ है वो है 4 इंच। और सेम मेज़रमेंट से मैंने ये मेन फैब्रिक से और सॉटन वाले फैब्रिक से भी स्ट्रिप कट की है। अब सबसे पहले लाइनिंग वाले फैब्रिक को रखेंगे, इसके ऊपर सॉटन वाले फैब्रिक को रखेंगे, इसकी सीधी साइड ऊपर की तरफ है और इसके ऊपर ये जो हमारा मेन फैब्रिक है इसको रखेंगे और इसकी भी सीधी साइड ऊपर की तरफ है और तीनों को एक दूसरे के ऊपर रख करके पहले हम स्टिक कर लेंगे फैब्रिक ग्लू की हेल्प से। तो ये देखिए मैंने इसे तैयार कर लिया है और सेम इसी तरह से एक और पीस तैयार कर लिया है। अब ये देखिए यहाँ से इसको इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे और स्टिच कर लेंगे। दोनों पीस में हमें सेम इसी तरह से एक तरफ डबल फोल्ड करके स्टिच करना है। अब यहाँ पे फ्रंट और बैक दोनों के लिए मैंने अलग-अलग बेल्ट बनाया है। तो ये देखिए दूसरी तरफ से जो हमारा स्कर्ट का पोर्शन है उसमें मैंने थोड़ी सी स्टिचिंग खोल दी है। फ्रंट और बैक में मैं अलग-अलग बेल्ट लगाऊंगी इसके लिए। आप चाहें तो एक साथ भी लगा सकते हैं, लेकिन अलग-अलग लगाने से क्या होगा कि अगर आपको कभी भी इसे ढीला या टाइट करना हो तो दूसरी तरफ से आप कर सकते हैं। अब ये देखिए ये जो बेल्ट हमने तैयार किया है इसको नीचे से एक बार फोल्ड करके यहाँ से भी स्टिच कर लेंगे। दोनों पीस में हमें सेम इसी तरह से पहले बेल्ट को तैयार कर लेना है।
तो ये देखिए दोनों बेल्ट को मैंने तैयार कर लिया है। एक तरफ से अंदर की तरफ फोल्ड करके स्टिच कर लिया है और जो बाहर की साइड है उसे डबल फोल्ड करके स्टिच कर लिया है। अब हम इसको ज्वाइन करेंगे। तो उसके लिए ये जो हमारा स्कर्ट का पोर्शन है ये देखिए इसको बैक साइड से इस तरह से लेंगे और बैक साइड से हम इसे अटैच करेंगे। जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरह से करना है। जो हमने डबल फोल्ड किया है उसको स्टार्टिंग में रखेंगे और जो नीचे की तरफ एक फोल्ड किया है उसको नीचे की तरफ रखेंगे। जिस तरफ से हमने कोई स्टिचिंग नहीं की है उस तरफ से ये देखिए यहाँ पे वेस्ट लाइन से बिल्कुल बराबर से करते हुए हमें इसे स्टिच करना है। तो ये देखिए इस तरह से बिल्कुल बराबर से करते जाएंगे और इसको स्टिच करेंगे। और यहाँ पे ये जो बेल्ट है ये देखिए इतना ये एक्स्ट्रा है तो इसको हम कट कर लेंगे। वेस्ट लाइन के बिल्कुल बराबर से कर लेना है। तो ये देखिए दोनों तरफ की बेल्ट को मैंने यहाँ पे स्टिच कर लिया है। अब इसको हमें पलटना है बाहर की तरफ। तो ये देखिए बेल्ट हमारी जो थी इस तरह से हमने इसको रख करके स्टिच किया हुआ है यहाँ पे। ये देखिए इस तरह से था, इस तरह से मैंने इसको स्टिच किया। अब बेल्ट को बाहर की तरफ निकालेंगे और यहाँ पे ये देखिए जो हमने स्टिचिंग की है बिल्कुल उसके ऊपर इस तरह से पलट लेंगे। तो इसीलिए पहले हमने इसे एक तरफ से एक फ़ोल्ड करके स्टिच कर लिया है ताकि इसे हमें यहाँ पे डबल फोल्ड नहीं करना पड़ेगा। बस अब इसके ऊपर हम पलटते जाएंगे और इसको स्टिच करते जाएंगे। और यहाँ पे ये जहाँ पे हम हुक लगाएंगे ना वहाँ पे ये देखिए थोड़ा सा मैंने बाहर की तरफ निकाल के रखा हुआ है। इससे क्या होगा, यहाँ पे हम हुक लगाएंगे तो आप अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से इसको यहाँ पे रखेंगे और स्टार्टिंग से इसमें स्टिचिंग लगाना स्टार्ट करेंगे। और यहाँ पे ये देखिए नीडल को अंदर की तरफ ही रखते हुए इस तरह से हम घुमा लेंगे। अब यहाँ पे बेल्ट जो हमारी है, जो हमने स्टिचिंग की है, बिल्कुल उसके ऊपर फोल्ड करेंगे और इसको भी हम स्टिच करते जाएंगे। बिल्कुल जो हमने स्टिचिंग लगाई है उसी के ऊपर से हमें इसे स्टिच करना है। और सेम इसी तरह से दोनों तरफ की बेल्ट हम स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए दोनों तरफ की बेल्ट को मैंने यहाँ पे स्टिच कर लिया है और जिस तरफ हम हुक लगाएंगे उधर की बेल्ट को मैंने थोड़ा सा बाहर की तरफ निकाल के रखा है, दूसरी तरफ बिल्कुल बराबर से स्टिच किया है। अब ये जो एक तरफ हमने स्कर्ट में स्टिचिंग खोली थी बेल्ट लगाने के लिए उसे स्टिच करेंगे। तो दोनों पीस को बिल्कुल बराबर से करेंगे और यहाँ पे बिल्कुल बराबर से करके अब हम इसको स्टिच कर लेंगे। फ्रंट और बैक में अलग अलग बेल्ट लगाने से क्या होगा कि ये जो हम स्टिचिंग कर रहे हैं यहाँ से आप इसको ढीला या टाइट कर सकते हैं जब भी आपको ज़रूरत हो। तो इसीलिए मैंने फ्रंट और बैक में अलग अलग स्टिचिंग की है बेल्ट की। ये देखिए मैंने साइड की स्टिच लगा ली है और यहाँ पे ये जो फैब्रिक है ये मैंने मार्जिन छोड़ा हुआ है। कभी भी आप इसे यहाँ से ढीला टाइट कर सकते हैं। और कुछ इस तरह से ये हमारी बेल्ट बन करके तैयार हुई है। यहाँ पे हम ये जो बक्कल होता है हुक और आइस का वो लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये यहाँ पे आ जाएगा। अब हम दुपट्टा बनाएंगे। तो जो हमारे पास फैब्रिक बचा हुआ है स्कर्ट का फैब्रिक कट करने के बाद उसमें से मैंने 2.5 मीटर फैब्रिक को यहाँ पे दुपट्टे के लिए पहले कट कर लिया है। अब दुपट्टे की विड्थ हमें कम रखनी है क्योंकि इसमें हमें रफल लगाना है। तो सबसे पहले ये जो फैब्रिक है इसका विड्थ मेज़र करेंगे। तो यहाँ पे इसकी जो विड्थ है वो है 50 इंच, लेकिन हमें इतना नहीं चाहिए। यहाँ पे जो हम दुपट्टे की विड्थ रखेंगे वो 30 इंच रखेंगे और 7 इंच की उसमें हम Frill अटैच करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मेज़र करेंगे और जहाँ भी हमारा 30 इंच आएगा वहाँ पे इस तरह से पहले हम मार्क करेंगे।
अब हम पूरे में थर्टी थर्टी इंच पे मार्क करते जाएंगे और यहाँ से फैब्रिक को कट करते जाएंगे। तो ये मैंने पूरे में थर्टी थर्टी इंच पे मार्क करके फैब्रिक को इस तरह से कट कर लिया है।
अब ये जो दुपट्टा हमने कट किया है, जिस साइड हम वेस्ट के पास टक करते हैं वहाँ पे हल्का सा हमें राउंड शेप देना है। तो आप पहले इसको डाल के देख लीजिए कि कौन सी साइड आपकी वेस्ट के पास आएगी। तो वहाँ पे इस तरह से ऊपर से मेजरिंग टेप से हम 20 इंच पे मार्क करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें 20 इंच पे मार्क करना है और यहाँ से हल्की सी गोलाई देते हुए इसे हमें कट कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैं हल्का सा इसको राउंड शेप दूंगी। इससे क्या होगा, जो हमारी फ्रिल है उसे लगाने में भी हमें आसानी होगी और इसका जो लुक है वो बहुत ही अच्छे से यहाँ पे आएगा।
अब ये जो हमने मार्किंग की है इसी के ऊपर से हम इसको कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे मैंने हल्का सा राउंड शेप दे दिया है। जो साइड हमारी वेस्ट के पास आएगी उसी साइड में हमें ये करना है। पीछे की तरफ जो साइड लटकती है वहाँ पे नहीं करना है। अब हम रफल कट करेंगे। तो जो बचा हुआ फैब्रिक था उसको मैंने इस तरह से खोल के बिछा लिया है। इसे मैंने पूरा खोल के बिछाया है और ऊपर से अब हम 15 इंच पे एक मार्क करेंगे। तो ये मैंने 15 इंच पे मार्क किया और यहाँ से फैब्रिक को डबल फोल्ड करेंगे। ये जो हमने 15 इंच पे मार्क किया है यहाँ से हम फैब्रिक को इस तरह से डबल फोल्ड करके बिल्कुल बराबर से कर लेंगे। बराबर से करने के बाद ऊपर से ये देखिए इस तरह से फिर से हम 30 इंच पे मार्क करेंगे और इसके सेंटर से मतलब 15 इंच से इसको हम फिर से फोल्ड करके फोर फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए फैब्रिक को पहले मैंने ऊपर से एक बार फोल्ड किया है, इसके बाद इसको सेंटर से फोल्ड करके फोर फोल्ड कर लिया है। सेम इसी तरह से आपको करना है। अब मेजरिंग टेप को कॉर्नर पे रखेंगे और देखेंगे कि दोनों तरफ से जो इसका मेज़रमेंट है इक्वल है कि नहीं। तो ये देखिए दोनों तरफ से फिफ्टीन फिफ्टीन इंच है। आप किसी भी साइज़ के हो, आपको सेम यही मेज़रमेंट लेना है। इसके बाद मेजरिंग टेप को इस तरह से देखिए कॉर्नर पे रखेंगे और पूरे में घुमाते हुए फिफ्टीन फिफ्टीन इंच पे मार्क करेंगे, एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक, और सारे मार्क को मिला लेंगे। अब ये जो हमने मार्किंग की है इसी के ऊपर से हम इसको कट कर देंगे। कट करने के बाद जब हम इसको खोलेंगे तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये हमें एक सर्कल मिलेगा। अब ऐसा ही हमें एक और सर्कल कट करना है। तो उसके लिए मैंने फैब्रिक को यहाँ पे फोर फोल्ड करके रखा हुआ है। अब इसके ऊपर जो हमने सर्कल कट किया था उसको फिर से फोर फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर रखेंगे और पिन से सिक्योर कर लेंगे। अब बिल्कुल बराबर से रखते हुए इसी के मेज़रमेंट से हम एक और सर्कल कट करेंगे। अब दोनों सर्कल को मैंने एक दूसरे के ऊपर रखा है और मेजरिंग टेप को यहाँ कॉर्नर पे रखेंगे और पूरे में घुमाते हुए हमें 6.5 6.5 इंच पे मार्क करना है, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरह से।
अब ये जो हमने मार्क किया है यहाँ से नीचे तक की लेंथ को मेज़र करेंगे तो ये 8.5 इंच आ रहा है। तो थोड़ा सा हमारा ऊपर स्टिचिंग में जाएगा, नीचे पीको में जाएगा, तो ये हमारी 7 इंच की रफल तैयार आएगी। अब ये जो हमने मार्किंग की है यहाँ से फैब्रिक को हम कट कर लेंगे।
कट करने के बाद इसमें से एक पीस को हम खोलेंगे। अब ये देखिए जो पूरा सर्कल है इसको हम एक तरफ से कट कर लेंगे। ये देखिए यहाँ से हमने इसे कट कर लिया और सेम इसी तरह से दूसरे पीस को भी हम कट करेंगे। अब जब हम इसको कट करने के बाद खोलेंगे तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये हमारी रफल यहाँ पे तैयार हो जाएगी। अब हम इसको मेज़र करके देखेंगे कि इसकी लेंथ कितनी है। तो एक जो रफल है उसकी लेंथ यहाँ पे 50 इंच आ रही है। तो मैंने यहाँ पे दो रफल कट किया था, इसके बाद मुझे एक और रफल कट करना पड़ा था, उसमें आधा ही यूज़ हुआ था, मतलब यहाँ पे मैंने ढाई रफल कट किया था। अब सारे रफल को एक दूसरे के आगे रखते हुए स्टिच करेंगे और नीचे से हम पीको कर लेंगे। तो सारे रफल को ज्वाइन करके नीचे से पीको करके मैंने तैयार कर लिया है। अब इसको हम दुपट्टे में अटैच करेंगे। तो दुपट्टे में हम इसे नीचे की साइड से अटैच करेंगे, जो साइड हमारी पीछे लटकती हुई आएगी वहाँ से अटैच करना स्टार्ट करेंगे। और दोनों की सीधी साइड को मैंने ऊपर की तरफ रखा है ताकि इसकी बैक में अच्छी सी फिनिशिंग आ सके, पीछे साइड से अच्छी सी फिनिशिंग आ सके। और ऊपर जो हमने स्टिचिंग की है उसको छुपाने के लिए हम लेस का यूज़ करेंगे। तो ये देखिए जो तो हमारा दुपट्टा है और जो हमारा रफल है उसकी सीधी साइड ऊपर की तरफ है और इस तरह से रखते हुए हम पूरे में इसको स्टिच कर लेंगे। और जहाँ से हमने हल्का सा राउंड शेप दिया था वहाँ से राउंड शेप में ही हम इसे स्टिच करते जाएंगे। तो ये देखिए मैंने इसे स्टिच कर लिया है। अब ये देखिए फ्रंट में जो ये स्टिचिंग दिखाई दे रही है इसको छुपाने के लिए मैं यहाँ पे लेस का यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे मैंने गोल्डन कलर की लेस ली है, आप चाहें तो यहाँ पे अपनी पसंद की कोई भी लेस ले सकते हैं। अब ये जो लेस है इसको स्टार्टिंग से हल्का सा अंदर की तरफ ट्विस्ट करेंगे। ये देखिए अंदर से स्टार्टिंग में अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड करेंगे और ये जो हमने स्टिचिंग की है बिल्कुल इसके ऊपर रखेंगे और ये लेस को भी स्टिच कर लेंगे। ध्यान रखना है कि लेस हमें इतनी चौड़ी लेनी है जिसके अंदर ये हमारी स्टिचिंग छुप जाए। तो इसको अटैच करके इसका फाइनल लुक मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये हमारी ड्रेस बन करके तैयार हो गई है और यहाँ ये स्कर्ट के पोर्शन में जो हमने साइड में खुला हुआ छोड़ा था यहाँ पे मैंने हुक और आइज़ बना लिया है और यहाँ पे हम बक्कल लगाएंगे जो अभी मेरे पास था नहीं, बाद में मैं लगा लूँगी। और ये कुछ इस तरह से बनके तैयार हुआ है। फ्लेयर आप देख सकते हैं कितना सुंदर आया हुआ है। नीचे मैंने इसमें पीको किया हुआ है दोनों लेयर में। अब यहाँ साइड में ये देखिए जो हमने अलग अलग बेल्ट लगाया है उससे क्या फ़ायदा है। ये ड्रेस मुझे थोड़ी सी ढीली थी, पहले मैंने यहाँ पे स्टिचिंग की थी, बाद में थोड़ी सी ढीली थी तो मैंने एक पैर अंदर से इसको स्टिच करके अपनी फिटिंग का कर लिया है। तो बेल्ट अगर आप अलग अलग लगाएंगे तो आप कभी भी इसे ढीला या टाइट कर सकते हैं। और इसके दुपट्टे को भी मैंने पूरा तैयार कर लिया है लेस लगा करके। ये देखिए जहाँ पे हमने राउंड शेप दिया था वहाँ से ये कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। बहुत ही सुंदर सा ये हमारा दुपट्टा बन करके तैयार हुआ है। पूरे में मैंने इस तरह से ये लेस लगाई हुई है और नीचे मैंने Frill नहीं लगाया है, यहाँ पे मैंने पीको किया हुआ है और पूरी Frill पे भी मैंने इस तरह से पीको किया हुआ है। यहाँ पे ये लेस लगाई है। तो बैक से इसकी फिनिशिंग देखिए कितनी सुंदर आई हुई है। पहनने के बाद ड्रेस का लुक आप देख सकते हैं। सेम इमेज में जैसी थी वैसी ही ड्रेस बन करके यहाँ पे तैयार हुई है, सिर्फ इसका कलर अलग है। और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के साथ इसके ब्लाउज़ की कटिंग और दुपट्टे को सेट करना और इसकी बेल्ट बनाना बताऊंगी। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल के बटन को हिट कर दीजिए। जल्द मिलेंगे न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।